महा महीम राश्पती जी उपस्तित सभी वरिष्ट महानुभाव और आज जिनको सन्मान प्राप्त हुआ है वे सभी समाज को समर्पित महानुभाव मैं सबसे पहले आपकी इक्षमा चाहता हूँ क्योंकि कारकम थोड़ा विलम से प्रारम हुआ क्योंकि मैं किसी एक और काम में व्यस्ता हो गया इसके कार मुझे ही आने में देरी हुई इसलिए मैं आप सब की इक्षमा चाहता हूँ आज गांदी शांती प्रस्कार के लिए जिन व्यक्ति और संगठनों को सम्मानित किया गया है एक पकार से यह वर्ष महत्वपुन भी है क्योंकि पुझे बापू की 150 वी जैनती देश और दुनिया मना रही है और पाज बापू जीवन भर जिन बातों को लेकर के जीए जिसको उन्होंने अपने जीवन में उतारा और जिसे समाज जीवन में समस्कारित करने का जिनोंने अविरत प्रयास किया ऐसे ही कामों को लेकर के जो संगठन समर्पीत है जो लोग्षकमर्पीत है वे इस सम्मान के लिए पसंद किये जाते हैं कन्या कुमारी का विवेकानन केंद्र हो एकल विद्याले हो ये समाज जीवन के आखरी छोड पर बैठे हुए लोगों को सिक्षा और संसकार के लिए निरंतर प्रयास करते रहते हैं समाज के लिए समर्पन भाव से काम करने वाले बहुत बड़ी स्रंखला इनों ने निर्मान की है आज ये सम्मान के अवसरवर मैं उनका बहुत बहुत अभिननन करता हूँ जब गांदीजी से पूशा गया था तो एक बार उनका हाँ था कि स्वराज और स्वच्छता दोनों में से मुझे पहली कोई चीज पसंद करनी है तो मैं स्वच्छता को पसंद करूँगा और पुझे बापू का वो सपना पूरा करना हम सब का दाईत्व है देश के किसी भी कौने में जो भी स्वच्छता के लिए सवचाले के लिए अपने आप को खपा देता है वो हम सब के लिए बहुत सम्मानिय है और उसी बात को आगे बढ़ाने के लिए सुलब सवचाले जिस प्रकार से कायर कर रहा है उनका भी आज अभिनंदर करने का आउसर मिला है अक्सह पात्र के माध्यम से देश के बालकों को मध्यान भोजन मिले सरकार का याद सभी राज्यों में चलने वादी एक गतिवीती है उसको प्रोफेशनलिजम एक टच देने का प्रयास अक्षय पात्रा ने किया है और मुझे कुछी समय पहले वरंदावन में जाकर के तीन अरवी थाली परोसने का सवभागय मिला था भारत सरकार भी कुपोशन के खिलाब एक बहुत बड़ी व्यापक योजना के साथ एक मिशन के मोड में काम कर रही है क्योंकि भारत का बच्पन स्वस्त हो तो भारत स्वस्त रहेगा और इसी भाव को लेकर के इन प्रयासों में जन भागीदारी बहुत आवश्चक होगी है सरकार के प्रयासों में जब जन भागीदारी जूडती है तब उसकी शक्ति बढ़ जाती है मात्मा गांधी के जीवन की सफलता में सबसे बड़ी बात जो थी आजहादी के लिए मर्मिटने वाली परंपरा कभी इस देश में बंद नहीं हुई जितने साल गुलामी रही उतने साल कांतिवीर भी मिलते रहे यह इसकी विशेस था इस देश की लेकिन गांधी जी ने आजहादी को जन अंदोलन बना दिया था समाज के लिए कोई भी काम करूंगा तो उससे आजहादी आएगे भाव प्यदा किया था जन भागी जारी जन अंदोलन आजहादी के काल में आजहादी के लड़ाई के काल में जितना महत्मय था उतना ही समरद्द सुखी भारत के लिए भी उतना ही आवशक है वो भी गांधी का ही दिखाया हुआ रास्ता है कि जन भागी जारी और जन अंदोलन के साथ हम पुझ्य बापु के सपनों को पुरा करते हुए गांधी की डेवड सुभी जनती और अंदोलन में इतनी व्यस्ता के बावजुद भी वे सप्ताह में एक दिन रक्त पित्कियों के लिए सेवा में लगाते थे लेपरसी के लिए अपने आपको समय दे खुद करते थे क्योंकि समाज में जो मानसित्ता बनी थी उसको बदलने के लिए सासा कवाजी करीव चार दसक से इस काम में जोड़े हुए है लेपरसी के खिलाब एक जन जागर पादा हुआ है समाज में अब उसके शिकृति भी बनने लगी है ऐसे अनेक लोग हैं जिनोंने रक्त पित के कारण समाज में जिनको वंचित कर दिया गया उनकी वेदना को समझा और उनको मुखे धरा में लाने का प्रयास किया तो हैरे सभी प्रयासों को सम्मानित करना पुझ्य बापु को एक सच्ची स्रद्धानजली का प्रयास है गांदी 150 जब मना रहे तो इविश्व मानव कि रूप में दुनिया उनको जाने और खुशी की बात है कि इस बार उज्य बापु का प्रय भजन वैश्टन वजन तो तेने रखाईए दुनिया के करीब करीब डेड़ सो देशों के वहां के लोगों ने वहां के कलाकारों ने जो भारत की कोई भाषा नहीं जानते हैं उन्होंने उसी ढंग से वैश्टन वजन तो तेने रखाईए गाया और डेड़ सो देशों के गायक वैश्टन वजन गाएं यूटूब पर अगर आप जाएंगे तो इतना बड़ा यहने भारत भारत की पहचान कैसे बन रही है कैसे बढ़ रही है भारत की स्विकृति कैसे बढ़ रही है और गांधी के आदर्ष आज मानों कल्यान के लिए उपकारक कितने हैं यह विश्व स्विकार करने लगा है इसके लिए हम हिंदुस्तान के हर बच्चे के लिए हर नागरी के लिए इससे बड़ा गर्वक क्या हो सकता है फिर एक बार मैं सभी को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ बहुत बहुत शुबकामना ही देता हूँ पुझ्यबापु के चरणों में नमन करते हुए विनमरस्थ धांजली देते हुए मेरी वाणी को विराम देता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद